Hello guys, welcome back to the channel. तो दोस्तों आज मैं आपके लिए कुछ बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इंटरेस्टिंग Tech News लेके आ गया हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। दोस्तों फेसबुक के सीईओ Mark Zuckerberg के सिक्योरिटी पे कंपनी ने लास्ट ईयर 23 मिलियन डॉलर्स खर्च किए थे, ऐसा फेसबुक के एक एनुअल प्रॉक्सी फाइलिंग रिपोर्ट में बताया गया है। अब दोस्तों ये जो 23 मिलियन डॉलर्स थे उसमें 30 मिलियन तो उनकी पर्सनल सिक्योरिटी पे, जबकि 10 million dollars additional security cost में खर्च किए गए थे। और दोस्तों कंपनी से जब पूछा गया कि एक इंसान की सिक्योरिटी पे इतना ज़्यादा वो स्पेंड क्यों करते हैं, तो कंपनी ने ये बताया है कि Mark Zuckerberg का जो नाम है वो सिनोनिमस है फेसबुक से, यानी अगर कुछ भी अच्छा होता है फेसबुक के साथ तो उसको लोग Mark Zuckerberg से रिलेट करते हैं, या अगर कुछ बुरा होता है तो भी Mark Zuckerberg से ही रिलेट करते हैं। तो फेसबुक पे चाहे जो कुछ भी हो उससे Mark Zuckerberg को डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ता है, और जब भी नेगेटिव सेंटिमेंट्स पॉपअप होते हैं तो उनकी सिक्योरिटी कंसर्न बढ़ जाते हैं और इसीलिए उनकी सिक्योरिटी पे इतना ज़्यादा स्पेंड किया जाता है। दोस्तों चाइना ने Alibaba पे 18 बिलियन युआन यानी 2.75 बिलियन डॉलर्स का फाइन लगा दिया है, और इस पे ऑफिशियल्स का ये कहना है कि 2015 से Alibaba कंपनी अपने डोमिनेंस का गलत यूज़ कर रही थी और उनके प्लेटफॉर्म पे जो मर्चेंट्स अपने गुड्स को सेल करते थे उनको किसी और दूसरे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जाने से रोक रही थी, जो कि एंटी मोनोपोली लॉस के खिलाफ है, और इसीलिए उन पे ये फाइन लगाया गया है। और दोस्तों ये फाइन इंपोज होने के बाद कंपनी की तरफ से स्टेटमेंट ये आया है कि वो इस फाइन को चुकता कर देंगे और साथ में उनसे जो गलतियां हुई हैं उनको भी सुधारेंगे। वैसे दोस्तों ये जो फाइन है 2.75 बिलियन डॉलर्स का, ये Alibaba के रेवेन्यू का 4% है और पूरे वर्ल्ड में एंटी मोनोपोली लॉस को वायलेट करने के लिए इससे ज़्यादा फाइन अभी तक किसी कंपनी के ऊपर नहीं लगाया गया है। वैसे 2015 में क्वालकॉम भी एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस कर रहा था, तो उसके लिए उस पर 975 मिलियन डॉलर्स का फाइन लगा था। और अगर Alibaba के फाइन से इसको कंपेयर करें तो इसका अप्रॉक्स वन बाई थ्री है, यानी Alibaba पे इससे लगभग 3 गुना ज़्यादा फाइन लगा है। और दोस्तों जैसा कि आपको पता ही है कि कुछ टाइम पहले जैक मा ने Chinese Government के खिलाफ कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स दिए थे, तो हो सकता है कि खुन्नस में Chinese Government ने Alibaba पे इतना ज़्यादा फाइन इंपोज कर दिया है, क्योंकि जैक मा ही Alibaba के फाउंडर हैं। वैसे दोस्तों आपके ओपिनियन में इतना ज़्यादा फाइन किसी कंपनी पे इंपोज करने का गवर्नमेंट का मोटो क्या हो सकता है, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको इस तरह के वीडियोस देखना पसंद है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं। Thank you.